दोस्तों मैं फराज मलेक, आज आपको 60 साल पुराने एक ऐसे सीक्रेट मिशन के बारे में बताऊंगा, जिसके बारे में शायद ही आप मेंसे कुछ लोग जानते हूँ अभी 4-5 दिन पहले उत्तरखंड के चमोली में जो गलेशियर फटा था, उसके बाद जो तबाही वहाँ पर दिखी, इस तबाही के बाद इस गलेशियर के तूटने के बाद उस 60 साल पुरानी घटना को, उस 60 साल पुराने सीक्रेट मिशन को याद किया जा रहा है, उसकी चर 7.7 मापी गई है, बड़ा खतननाक भुकम, लेकिन वो प्रिशानत महासागर में आया था, इससे किसी को जानमाल का नुक्सान तो नहीं हुआ है, लेकिन न्यूजिलेंड से लेकर इंडोनेशिया तक, लोग सहमे हुए हैं, और सुनामी की भी चेताबनी जारी कर दी गई है क्योंकि भुकम बहुती जादा शक्ती शाली था, 7.7 बहुत जादा तीबरता होती है, लेकिन ये प्रिशानत महासागर में आया था, जिसके बात सुनामी का खत्रा बढ़ गया है, तो दुनिया में रोजा ना कहीं ना कहीं इस तरीके से कुदरत अपना कहर धाती रहती है, लेकिन लोग इसको इनसानी जंदगी से जोड़ कर कहते हैं कि ये सारे इनसानों की गलतियों के वजा से ही कुदरत आज अपना कहर धार रही है, अब चलते हैं गिलेशियर की तरफ, गिलेशियर आखिर होता क्या है, आपको आम और साधी भाशा में समझाओं तो गिलेशिय क्योंकि पारा माइनस में रहता है, धूप बहा पर निकलती नहीं है, तो इस बज़ा से वहाँ का बरफ जो पिगल नहीं पाता और वो चटाने बनती जाती हैं, तो ये जो अभी चमोडी के अंदर घटना होईती है, तो इसी तरीके से वहाँ पर एक गिलेशियर जो चटान बरफ की वो तूटी थी, जिसके बाद बरफ और पानी नीचे आया, जिसके बाद वहाँ पर कुछ कारिये चला आता, डैम बनना आता, वो तूटा, उसके बाद इस तरीके की आबदा आ गई, कुछ रिपोर्स में कहा जा रहा है कि पहाड़ों पर ये जो प्रोजेक्ट बन साल पहले हुआ था, सन 1964 में अमेरिका की खोफिया एजनसी ने भारत की खोफिया एजनसी के साथ मिलकर जमीन से 7800 मीटर उपर नंदा देवी परबत पर एक मिशन शुरू किया था, सीक्रेट मिशन था, इस खोफिया मिशन का मकसद नंदा देवी पहाड़े पर एक खोफिय डिवाइज लगाना था, जिस डिवाइज से चाइना पर नजर रखी जा सके, चाइना पहरे भी अच्छी खाजी बदमाशी करता रहा है, मतलब चाइना हमेशा सही ऐसा है, जैसा अब वो उल्टे सीधी हरकते करता है, उस वक्त शीत युद्द चल लहा था, जिसको देखत नंदा देवी पहाड़ी पर 7800 किलो मीटर उपर ले जाया गया, उस बॉक्स में 8-10 मीटर का एक एंटीना लगा हुआ था, एक उसके अंदर बॉक्स था, दो ट्रांस रिसीबर सैट थे और एक परमाणू सहायक शक्ती जनरेटर था, तो इस तरीके का एक बॉक्स था 56 किलो आजाता है, जैसे ही नंदा देवी परवत पर बरफीला तुफान आता है, तो उस टीम के जो लीडर थे मनमोहन सिंग कोली, उनके पास दो आप्शन थे, या तो वो अपने टीम के मिम्बर्स की जान बचाएं और वापस लोड़ जाएं, या फिर उस बॉक्स को सरक्षित र पहुची और उस बॉक्स की खोश शुरू कर दी, लेकिन बहुत जद्व जहत के बापजूद भी वो बॉक्स नहीं मिला, छपपर किलो का वो बॉक्स नहीं मिला, पता नहीं वो पहाड़ियों में कहां पर डब कर रह गया, बहुत ज़्यादा सर्चकी लेकिन वो बॉक्स उस बॉक्स की जो आयू थी, वो तकरीबन सौ साल बताई जाती है, सौ साल तक वो बॉक्स कभी भी एक्टिव हो सकता है, तो अब ये जो ग्लेशियर फटा है नंदा देवी परवत पर इस ग्लेशियर के फटने के बाद उस मिशन की काफी ज़्यादा चर्चा हो रही है, औ के गाउंवालों के मताबक, नंदा देवी परवत के आसपाद जो गाउंए, उनके मताबक के हो सकता है के उसी कैपसूल के फटने की वज़ाद से ये ग्लेशियर तोटा है, तो एसे में ग्लेशियर कैसे पिखल सकता है, जब धूब निकलती है, सोरज निकलता है तो का था, जो कैपसूल वहां पर गम हो गया था साथ साल पहले, क्योंकि उसकी उमर तकरीबां सो साल है, सो साल तक वो कभी भी एक्टिव हो सकता है, तो वहां के कुछ गाउवालों का ये भी कहना है, कि उसी कैपसूल की फटने के वज़ा से ये गिलेशियर तूटा है, जिसके इतनी भारी तबाई आई है क्योंकि 2013 में जब केदारनाथ में ग्लेशिय टूटा था तो इतनी भारी तबाई नहीं आई थी नौरमल सा पानी आया था लेकिन अब बहुत सारी बाते चल लेए कुछ लोग कहा थे कि अजीब सी स्मेल आ रही थी वो जो धुआ आ रहाता मलबा आ रहाता और धुआ भी निकला बहुत सारी बाते चल लेए तो हो सकता है कि भाई उसी कैपसूल के फटने के वज़ा से ग्लेशिय टूटा हो लेकिन अभी तक कोई पुक्ता सबूत नहीं मिले हैं टीमें रिसर्च कर रही है और ग्लेशिय टूटने के वज़ा जानने की कोशिश कर रही है लेकिन बहुत सारे लोग इसको इनसानी जिन्दगी से भी जोड़कर देख रहे हैं कि इनसान खुद जिम्मेदार है इस चीज़ का तो उम्मीद करता हूं कि जो मैंने आपको बता सब्सक्राइब करें मिलते हैं को नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जैहिन जैभारत